ध्यान देने योग्य जरूरी बातें। नंबर एक, अगर आपके हाथ पैर सर्दियों में फटते हैं तो रोजाना हल्के गुनगुने सरसों के तेल से हाथ पैरों पर मालिश करें और रोजाना नाभि पर तेल लगाएँ। इससे आपके होठ कभी फटेंगे नहीं और चेहरे पर ग्लो रहेगा। नंबर दो, हल्दी औषधीय गुणों से भरपूर होती है। इसके सेवन करने से आप कई बीमारियों से बचे रहते हैं। ये डायबिटीज में भी बहुत फायदेमंद होती है। नंबर तीन, डायबिटीज के लिए मेथी किसी जड़ी बूटी से कम नहीं है। फाइबर से भरपूर मेथी रक्त शर्करा के स्तर में सुधार करती है। नंबर चार, बच्चों को कभी भी खाली पेट स्कूल नहीं भेजना चाहिए। ऐसा करने से बच्चों का शारीरिक कमजोरी और मानसिक विकास नहीं हो पाता। बच्चों को हमेशा कुछ खिला के ही स्कूल भेजें। नंबर पाँच, जंक फूड खाने से और ऑयली खाना खाने से आज हम कम उम्र में ही मोटापे के शिकार हो रहे हैं। नंबर छः, पेट में दर्द होता है तो बच्चों को पानी में अजवाइन उबालकर पिलाएँ, पेट दर्द में आराम मिलेगा। नंबर सात, जिन लोगों का सुबह पेट साफ नहीं होता उनको रात में सोने से पहले दूध में सौंठ मिलाकर पीनी चाहिए। नंबर आठ, अगर आपके बाल सर्दियों में बहुत ज़्यादा झड़ते हैं तो आपको रोज़ाना सौंफ खानी चाहिए। नंबर नौ, अगर आपको सर्दी लग गई है तो आप रात में सोने से पहले विक्स को छाती पर और माथे पर लगा लें, इससे सुबह आपको फायदा मिलेगा। नंबर दस, अगर आपके आईब्रो के बाल कम हैं तो रोजाना बादाम का तेल लगाएँ, इससे आपके आईब्रो की ग्रोथ अच्छी होगी। नंबर ग्यारह, हफ्ते में दो दिन गर्म पानी में एलोवेरा डालकर स्टीम लेने से चेहरा ग्लोइंग बनता है। नंबर बारह, अच्छी गाजर को चबाकर खाने से चेहरे की झुर्रियां दूर होती हैं। नंबर तेरह, सरसों का तेल बालों में लगाने से बाल जल्दी सफेद नहीं होते हैं। सरसों का तेल बालों को सफेद होने से रोकता है। नंबर चौदह, जिन लोगों को अचानक बुखार आ जाए उनको मेथी का पानी पीना चाहिए। नंबर पंद्रह, मेथी और दही का पैक। एक चम्मच मेथी को रात भर पानी में भिगो कर रख दें। सुबह पानी निकालकर बारीक सा पेस्ट तैयार कर लें। फिर इसमें दही मिला दें, थोड़ी सी हल्दी मिलाएं। अब अच्छे से मिक्स करके चेहरे और गर्दन पर लगाएं। पंद्रह मिनट रहने दें। फिर हाथों पर पानी लेके हल्के हल्के हाथों से मसाज करें। उसके बाद इसको धो लें। ये पैक आपके चेहरे की रंगत को निखारता है, दाग धब्बों को दूर करता है, डार्क सर्कल को दूर करता है, चेहरे की झुर्रियों को ठीक करता है। नंबर चार, टमाटर, दही और बेसन। एक बाउल में बेसन, दही और टमाटर का पल्प डालें। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद में चेहरे और गर्दन पर लगाएं। दस मिनट रहने दें। फिर हल्के हल्के हाथों से मसाज करें और चेहरे को धो लें। यह पैक आपको सनबर्न से बचाता है, ऑयली स्किन की समस्या को दूर करता है, झुर्रियाँ आने से रोकता है, त्वचा को नमी प्रदान करता है। नंबर पाँच, कच्चा दूध और हल्दी।
हीरे जैसा शाइन करेगा चेहरा। आठ फेस पैक्स। आज हर कोई चाहता है कि उनकी स्किन ग्लोइंग, सुंदर और बेदाग दिखे। आज हम ग्लोइंग स्किन के लिए घर पर फेस पैक तैयार करना बताएँगे। इसके नियमित इस्तेमाल से आप खूबसूरत त्वचा पा सकते हैं। इन फेस पैक को बनाना भी काफ़ी आसान है। तो चलिए जानते हैं फेस पैक बनाने का तरीका। नंबर एक, कच्चे दूध के साथ थोड़ा सा बेसन लें। इन दोनों को मिक्स करके चेहरे पर लगा लें। इसको करीब दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से मसाज करें। इसके बाद आप अपने चेहरे को धो लें। इससे स्किन की डेड स्किन निकलती है। नंबर दो, केला, शहद और मलाई। केला और शहद में काफ़ी मात्रा में पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं। फेस पैक बनाने के लिए एक बाउल में पका हुआ केला, एक चम्मच शहद और मलाई मिक्स करेंगे। अब इनको अच्छे से मिक्स करें, एक पेस्ट तैयार कर लें, फिर पूरे चेहरे पर अच्छे से लगा लें। पंद्रह मिनट के लिए रखें, फिर चेहरे को धो लें। इससे चेहरे पर बहुत अच्छा ये आपको अंदर से एनर्जी देगा और आपको कई सेहत की समस्याओं से निजात दिला सकता है। नंबर बारह, रोज कम से कम 500 कदम चलना चाहिए। नंबर तेरह, खाना खाने के तुरंत बाद ही पानी नहीं पीना चाहिए, कम से कम आधे घंटे बाद पानी पिएं। नंबर चौदह, खुद को हाइड्रेट रखें। इसके लिए पूरे दिन भर खूब पानी पिएं और साथ में जूस भी ले सकते हैं। नंबर पंद्रह, सफ़ेद चीज़ों से दूरी बनाएं। सफ़ेद चीनी, नमक, चावल से दूरी बनाएं, क्योंकि इनमें कैलोरी भरपूर होता है और फाइबर कम। ये मोटापे की शिकायत हो सकती है। नंबर सोलह, खाने में जितना हो सके रंग बिरंगी सब्जियां खाना शुरू कर दें। कहने का मतलब है कि अलग अलग तरह की सब्जियां और फलों का सेवन करना चाहिए। गर्मियों में स्वस्थ रहने के सोलह नियम। नंबर एक, ताज़ा खाना खाएं और स्वस्थ रहें। नंबर दो, गर्मी में बहुत ज़्यादा ठंडा पानी का सेवन करने से बचें। नंबर तीन, बाहर की गर्मी से आकर तुरंत फ्रीज का ठंडा पानी न पिएं। नंबर चार, गर्मियों में चाय कॉफ़ी का सेवन कम करें। नंबर पाँच, गर्मियों में तुरंत पकाया हुआ भोजन ही करें, क्योंकि इस मौसम में सब्जी, दालें जल्दी खराब हो जाती हैं। नंबर छः, सुबह उठने के एक डेढ़ घंटे के भीतर कुछ न कुछ अवश्य खा लें या फिर ग्रीन टी लें। नंबर सात, गर्मी के मौसम में नींबू पानी, नारियल पानी, दही और छाछ अच्छी मात्रा में पीना चाहिए। नंबर आठ, गर्मी के मौसम में चाट पकौड़ी या अन्य तेल और मसालेदार खाद्य पदार्थ खाने से बचें।
नंबर नौ, गर्मियों में लाइट डाइट बेहतर है। मौसमी फल भरपूर मात्रा में खाएँ, पेट भरा रहेगा और कैलोरी भी घटेंगी। नंबर दस, गर्मी के मौसम में खूब पानी पिएं। पानी शरीर को ठंडा बनाए रखने में मददगार है। यह शरीर को हाइड्रेट भी करता है। रोजाना कम से कम आठ से दस गिलास पानी जरूर पिएं। नंबर ग्यारह, बुढ़ापे में स्वस्थ रहने के सोलह नियम। नंबर एक, रात के समय राजमा चावल और दही न खाएं। नंबर दो, सुबह खाली पेट चाय कॉफी का सेवन न करें। नंबर तीन, रोज एक सेब जरूर खाना चाहिए, ये कई बीमारियों से दूर रखता है। नंबर चार, रात के समय भारी भोजन करने से बचें। नंबर पाँच, रात के समय कभी भी सलाद ना खाएं। दोपहर के खाने से पहले खूब सारा सलाद खाएं। नंबर छह, स्वस्थ रहने के लिए जीवन शैली को सुधारना चाहिए। इसके लिए सोने उठने का समय निर्धारित करें। नंबर सात, सुबह उठकर रोजाना नींबू पानी पिएं। नंबर आठ, सुबह उठकर एक गिलास गुनगुना पानी पिएं, इससे शरीर के विषैले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। नंबर नौ, पानी को हमेशा बैठकर पीना चाहिए। पानी एकदम ना पीकर सिप सिप कर पिएं, इससे पेट को कोई नुकसान नहीं होता है। नंबर दस, खाने में सफेद की बजाय सेंधा नमक का प्रयोग करें, ये आपकी सेहत के लिए बेस्ट रहेगा। नंबर ग्यारह, जब भी खाना बनाएं तो तेल की बजाय गाय का देसी घी इस्तेमाल करें। कच्चा दूध और हल्दी ये दोनों ही चेहरे के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। कच्चा दूध और हल्दी का पैक बनाकर चेहरे पर लगाएं, पाँच मिनट के लिए मालिश करें, दस मिनट रहने दें, फिर धो लें। इससे चेहरे के दाग धब्बे दूर होंगे, चेहरे पर बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा। नंबर छः, एक चम्मच चावल का आटा और एक चम्मच गेहूं का आटा लेकर मिला लें। फिर कच्चे दूध की मदद से गाढ़ा पेस्ट बनाकर चेहरे और गर्दन पर लगाकर बीस मिनट के लिए छोड़ दें। बीस मिनट बाद हल्के हाथों से मसाज करें और चेहरे को पानी से साफ कर लें। ऐसा करने से चेहरे पर बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा, दाग धब्बे दूर होंगे, चेहरे से अनचाहे बाल हटेंगे। नंबर सात, दो चम्मच एलोवेरा जेल, खीरे का रस और दही मिलाएं। इसे अच्छी तरह मिलाकर पेस्ट बना लें और इसमें दो तीन बूंद गुलाब जल की डालें। इसे अपने चेहरे और गर्दन पर पंद्रह मिनट तक लगाकर रखें और फिर पानी से धो लें।
ग्यारह, फल व सब्जी का जूस एक साथ ना पिएं, इनमें कम से कम तीन से चार घंटे का अंतराल रखें। नंबर बारह, एक साथ तीन से अधिक फलों का जूस मिक्स करके ना पिएं। नंबर तेरह, डिब्बा बंद या कैन वाले जूस से बचें। घर में जूस बना रहे हो तो उसमें बर्फ या ऊपर से चीनी ना मिलाएं ताकि अतिरिक्त कैलोरी से बच सकें। नंबर चौदह, भोजन में हल्का तेल मसाला डालें। नंबर पंद्रह, लू डिहाइड्रेशन से बचने के लिए आम, सत्तू, बेल का शरबत, छाछ, लस्सी जरूर पिएं। नंबर सोलह, सुबह के समय जब ठंडी हवाएं बहती हैं तो पार्क, गार्डन या फिर छत पर जाकर योग, मेडिटेशन जरूर करें। हल्के एक्सरसाइज करें ताकि शरीर में एनर्जी लेवल बनी रहे। किशमिश खाने से हार्ट हेल्थ में सुधार हो सकता है, साथ ही कैंसर से भी बचाव हो सकता है। नंबर सात, किशमिश का पानी पीने से कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कंट्रोल में रहेगा। नंबर आठ, किशमिश का सेवन करने से पाचन क्रिया ठीक रहती है। नंबर नौ, कब्ज की शिकायत है तो किशमिश काफ़ी फायदेमंद होगी। नंबर दस, किशमिश में ग्लूकोज पाया जाता है जिससे एनर्जी मिलती है। नंबर ग्यारह, लीवर संबंधित परेशानियों को दूर करने में किशमिश का बहुत बड़ा योगदान है। इसका लगातार सेवन करने से शरीर में मौजूद टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं। नंबर बारह, किशमिश के अंदर प्रचुर मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है, जो शरीर के अंदर मौजूद सोडियम के प्रभाव को कम कर सकता है। इसके जरिए आपका ब्लड प्रेशर संतुलित बना रहता है। नंबर तेरह, अगर कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसे नींद ना आने की समस्या हो तो उसके लिए भिगोए हुए किशमिश किसी वरदान से कम नहीं है। किशमिश के अंदर मौजूद तत्व आपको अच्छी नींद दिलाने के काम। रात को भिगोकर सुबह खाएं ये पांच चीजें, बुढ़ापा देर से आएगा। बुढ़ापा तो हर किसी को आएगा, इसको रोक पाना संभव नहीं है, परंतु बुढ़ापे की रफ्तार को कम किया जा सकता है।
अगर आप सुबह उठकर कुछ खास चीज़ों का सेवन करते हैं तो यह सेहत के लिए बेहद लाभकारी माना जाता है। इनमें से कुछ खाने की ऐसी चीज़ें होती हैं जो रात भर भिगो कर रख देने से ज़्यादा फायदेमंद बन जाती हैं। इन चीज़ों से आप हमेशा स्वस्थ तो रहेंगे ही, साथ ही आपकी स्किन पर बुढ़ापे का असर भी कम हो जाएगा। तो चलिए बिना देर किए आपको बताते हैं यह चीज़ें कौन सी हैं। नंबर एक, भीगे चने। भीगे हुए चने का सेवन करना सेहत के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। इनको रात में भिगोकर सुबह खाने से शरीर को दोगुनी ताकत मिलती है। इनमें प्रोटीन और फाइबर प्रचुर मात्रा में मौजूद होता है। यदि आप सुबह के समय खाली पेट भीगे हुए चने का सेवन करते हैं तो वेट लॉस में मदद मिलती है। इसके साथ ही शारीरिक ताकत में भी बढ़ोतरी होती है। बुढ़ापा जल्दी आने के दस कारण। नंबर एक, नमक का अधिक सेवन करने से बुढ़ापा जल्दी आता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि सोडियम की बहुत अधिक मात्रा लेने से कोशिकाओं का क्षय होता है और यह समय से पहले बूढ़ी हो जाती हैं, जबकि खाने में नमक की कम मात्रा कोशिकाओं की एजिंग प्रोसेस को धीमा कर देती है। नंबर दो, फिजिकल एक्टिव न रहने से बीमारी जल्दी घेरती है और शरीर वक्त से पहले बूढ़ा होने लगता है। इसलिए रोजाना कम से कम आधा घंटा व्यायाम या किसी भी तरह की शारीरिक मेहनत करना सेहत के लिए फायदेमंद होता है। नंबर तीन, स्मोकिंग करने से व्यक्ति उम्र से पहले बूढ़ा नजर आने लगता है और इसका प्रभाव लंग्स पर पड़ता है। नंबर चार, बहुत ज़्यादा ब्यूटी प्रोडक्ट पर निर्भर होना और खुद को सुंदर दिखाने के लिए बार बार सजना आपको वक्त से पहले बूढ़ा कर सकता है। चेहरे पर झुर्रियाँ आ सकती हैं। नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें ताकि वक्त से पहले बूढ़े होने से बचें। नंबर दो, भींगी मूंग। रात भर मूंग को भिगो दें और जब यह अंकुरित हो जाए तो इसका सेवन करें। इससे पेट की कई बीमारियों से राहत मिलती है। भींगी हुई मूंग कब्ज के लिए बेहद असरदार मानी जाती है। इसके अलावा शरीर के वजन को कम करने के लिए भी अंकुरित मूंग खाना बहुत लाभदायक होता है। नंबर तीन, भींगी किशमिश। यदि आप रात के समय किशमिश को भिगोकर सुबह सेवन करते हैं तो इससे ह्यूमन सिस्टम को मजबूती मिलती है। इसका सेवन करने से कब्ज की समस्या दूर होती है और आपका पेट स्वस्थ रहता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट ह्यूमन सिस्टम को दुरुस्त रखने का काम करते हैं। इसके चलते यह हमें संक्रमण आदि से बचाते हैं। नंबर चार, भींगे बादाम। अगर आप अपने शरीर में पोषण की कमी को पूरा करना चाहते हैं तो इसके लिए भीगे बादाम बेहतर विकल्प हैं। बादाम का सेवन करने से आपके शरीर की इम्यूनिटी बूस्ट होती है। वहीं रात भर भिगोकर खाने से बादाम का पोषण अधिक बढ़ जाता है। अगर नियमित भीगे बादाम का सेवन किया जाए तो हाई ब्लड प्रेशर और खराब कोलेस्ट्रॉल, बासी रोटी दूर भगाएगा कई रोग, बुढ़ापे तक रहेंगे स्वस्थ। नंबर एक, बासी रोटी खाने से पेट से जुड़ी कोई भी समस्या नहीं होती है। नंबर दो, रोटियों में फाइबर की मात्रा अधिक होती है, इसलिए यह डाइजेशन बढ़ाता है। जब अपच या पेट से जुड़ी कोई और समस्या हो तो बासी रोटी और दूध खाने से आराम मिल सकता है। नंबर तीन, लगातार बैठे रहने के कारण एसिडिटी की समस्या हो जाती है। ऐसे में बासी रोटी खाने से एसिडिटी की समस्या दूर हो जाती है।
नंबर चार, बासी रोटी में प्रोटीन की मात्रा प्रचुर पाई जाती है। यह ऊर्जा का बेहतर स्रोत है, इसलिए रोजाना सुबह बासी रोटी का सेवन करना चाहिए। इससे आपका शरीर ताकतवर बनेगा। नंबर पाँच, सुबह नाश्ते में बासी रोटी का सेवन करने से विटामिन की कमी पूरी होती है, साथ में शरीर को ताकत भी मिलती है। सिर दर्द, चक्कर आना आदि जैसी समस्याएं नहीं होती हैं। नंबर छः, दुबलेपन से छुटकारा पाने के लिए बासी रोटी का सेवन करें। इसमें मौजूद मल्टीविटामिन्स और कार्बोहाइड्रेट शरीर का फैट बढ़ाने में मदद करते हैं। पंद्रह, बालों पर अदरक का रस लगाएं, इससे बाल जल्दी सफेद नहीं होंगे और झड़ेंगे भी नहीं। नंबर सोलह, जितना हो सके पैदल चलें, इससे आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। नंबर सत्रह, सर्दियों के दिनों में कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, बर्फ से बनी चीजें और बहुत ठंडा पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। ये सेहत के लिए सही नहीं होता है। हमारी यह वीडियो सामान्य जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपको कोई भी बीमारी है तो पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर ये नियम अपनाएं। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।